नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो विषय जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग है, manokamna purti, वो भी किसी मन्त्र जाप के बिना। जी हाँ, ऐसा बिल्कुल किया जा सकता है। आपका शरीर जो होता है या मानव शरीर जो होता है उसमें बहुत सी शक्तियाँ होती हैं और बिना किसी मन्त्र जाप के भी जो है आप अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान होता है, परंतु इसके लिए सबसे पहले आपका पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है, पॉजिटिव मन का होना बहुत ज़रूरी है, मानसिकता की स्थिरता का बहुत ज़रूरी है होना। इसके अलावा इसका सिर्फ एक ही नियम है, क्योंकि आपको पॉजिटिव रहना होगा, परंतु आपकी जो इच्छाएँ होंगी वो इस प्रकार की होंगी जो कि आपके घेरे में हो, यानी कि अपनी इच्छाओं को इतना ज़्यादा बड़ा ना सोचें कि वो मतलब पूरी होना ही नामुमकिन हो जाए। सबसे पहले अगर आपको नौकरी चाहिए तो आप नौकरी के लिए इच्छा जो करेंगे वो इस प्रकार की होगी कि मुझे बीस हज़ार की नौकरी मिल जाए या दस हज़ार की नौकरी मिल जाए। जब वो नौकरी आपको मिल जाती है उसके बाद आप दोबारा इच्छा करेंगे। आपके पास अगर अभी गाड़ी नहीं है, आप अभी पैदल हैं और आप ये सोचेंगे कि मैं डायरेक्ट ऑडी में घूमने लग जाऊं या मेरे पास बीएमडब्ल्यू आ जाए, तो वैसे नहीं होगा। आपको इच्छा करनी है कि मेरे पास टू व्हीलर आ जाए, वो इच्छा पूरी होगी। अगर किसी से आपको पैसे लेने हैं तो वो इच्छा पूरी होगी। धन को लेकर भी लिमिटेड जो धन इच्छाएं होती हैं वही करेंगे तो पूर्ण हो जाएंगी। सबसे पहले देख लेते हैं इच्छा पूर्ति करनी कैसे है, चिट कैसे बनानी है, उसके बाद मैं आपको इसकी पूरी डिटेल फिर बताऊंगी। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, आपको इसी प्रकार का कागज़ लेना है, जैसे आप सामने देख रहे हैं। चौकोर होना चाहिए, बिल्कुल मैला कुचैला गंदा नहीं होना चाहिए। चौखट जो है आप साइज़ देख लीजिए, इससे थोड़ा बड़ा साइज़ भी चलेगा। कागज़ का रंग जो होगा सफ़ेद और पीला, सिर्फ यही दो रंग लेने हैं। इसके अलावा आप कोई तीसरा कलर नहीं लेंगे। कागज़ में वाइट प्लेन मिल जाए तो भी चल जाएगा। गंदा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, चौकोर ही टुकड़ा होना चाहिए। नहीं हो तो आप कैंची से काट कर बना सकते हैं। गंदगी किसी के हाथ की नहीं लगी होनी चाहिए। साफ सुथरा कागज़ ही इस क्रिया के लिए प्रयोग में लिया जाएगा। किस प्रकार का पेन यूज़ करना है सामने स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। रेड कलर का पेन जिसमें इंक हो, बॉल पेन नहीं होना चाहिए। जो मेरा पेन है ये इंक पेन है, इसके अंदर इंक है, तो आप जो है इंक पेन का प्रयोग करेंगे। स्केच पेन का नहीं करना है, बॉल पेन का नहीं करना है, किसी तीसरे कलर का भी प्रयोग नहीं करना है। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ लाल रंग के पेन की ही ज़रूरत पड़ेगी। सामने मैंने एक चिट रखी है, आप कृपया इसे ध्यान से देखिए, वीडियो पॉज कर लीजिए। जो ये सिंबल्स बने हुए हैं आपको ऐसे ही सिंबल बनाने हैं। ये जैसे आप देखेंगे अभी साइड के तरफ जो है, ये आप पहले करीब से देख लीजिए आपको किस प्रकार के सिंबल बनाने हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि बाद में आप जो है इसे देख सकिए। दोनों तरफ चौकोरे बनाए हैं तथा आपको जहां मैंने इच्छा लिखी है वहां पर आपकी खुद की इच्छा होगी, वो किस प्रकार लिखनी है वो भी मैं आगे बताऊंगी।
तो ये जो है आपको चारों दिशाओं में बनाने के बाद बीच में आपको इच्छा रखनी है। फोल्ड कैसे करना है कृपया उस पर भी ध्यान दें। ये एक फोल्ड पहले आपने कर लिया, उसके बाद इसका एक सेकंड फोल्ड करना है आपको। बस ये इतना ही फोल्ड होगा, बड़ा कागज होगा तब भी इतना ही फोल्ड करेंगे। उसके बाद इस iccha purti की चिट को आप किसी भारी स्थान के नीचे दबा देंगे, जैसे मैं अभी आपको बता देती हूँ। अभी फिलहाल तो मेरे पास ये कागज़ ही है इस प्रकार से। अब ये जो है iccha purti की चिट आपकी तैयार हो गई है। 21 दिन के अंदर जो है आपकी इच्छा पूर्ण होगी। इसके बारे में जो है किसी से बात नहीं करनी है, इसे डेली हीलिंग देनी है। हीलिंग जो होगी डेली आप इस चिट को खोलेंगे, इसके अंदर की अपनी wish पढ़ेंगे, उसे फोल्ड करेंगे और अपने दोनों हाथों के बीच में दबा लेंगे। ये एक प्रकार की जो है आ, सांसारिक या हम कह सकते हैं जितनी भी देवी शक्तियां हैं उन्हें बुलाकर ये कहते हैं कि हमारी इस इच्छा को पूरी कर दीजिए। आपके शरीर के अंदर जो है बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमारी इच्छाओं को पूर्ण कर देती हैं। भौतिक शरीर जहां हम सुख दुख एवं चिंता इत्यादि को महसूस करते हैं, वास्तव में हमारी संरचना का केवल 12% भाग जो है वही है। बाकी का लगभग 90% भाग जो हमारे शरीर का है वो अलग-अलग ऊर्जाओं की सात परतों से बना हुआ है, जिसे हम साधारण आंखों से देख नहीं सकते हैं। हालांकि ये जो है एक कैमरे का ऐसा आविष्कार हो चुका है जिससे हम देख सकते हैं इन ऊर्जाओं को। भौतिक संरचना के अलावा हमारे आसपास की ऊर्जा में शरीर जो है इसे देख सकते। हमारे शरीर के लगभग चार से छः इंच के घेरे में हमारा जो है पूरी ऊर्जाएं होती हैं, जिसे हम अंग्रेजी में ऑरा भी कहते हैं। आपने सुना होगा ऑरा बहुत ज़्यादा वीक हो गया है या बहुत ज़्यादा तेज हो गया है। रोग एवं तनावग्रस्त व्यक्ति जो होता है वो जो है उसका ऑरा सिकुड़कर कुछ सेंटीमीटर तक ही रह जाता है, तभी उसके आसपास जो है नेगेटिव लोग आने लगते हैं, नेगेटिव चीज़ें होने लगती हैं। आप देखेंगे किसी भी साधक या सिद्ध पुरुष के पास जब उसका ऑरा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, वो त्राटक करते हैं, वो योग करते हैं, तब वो जो है बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाता है तथा वो व्यक्ति के मन, विचार, कर्म सभी प्रकार की चीज़ों को जो है जांच लेते हैं, परख लेते हैं तथा वो महसूस कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो आपको चिट आपने तैयार की है उसके लिए आपको पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा ये कोई बहुत बड़ी आ, कोई उपाय नहीं बता रही हूँ, ये सिर्फ आपके शरीर के साथ ही आप जो है अपनी चीज़ों को, अपने एंजल्स को बुला सकते हैं, अपने भगवान को, अपनी दैवी शक्तियों को अपने पास बुलाकर अपनी इच्छाओं को पूर्ण कर सकते हैं। iccha purti में लिखते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपने जैसे इच्छा करी है कि मुझे जो है धन चाहिए तो धन आप ऐसे नहीं है कि आप बोलेंगे मुझे ख़जाना मिल जाए या मुझे ये मिल जाए वो मिल जाए, ऐसे नहीं। आप लिखेंगे, जैसे आप प्रेजेंट में ही लिखेंगे कि मुझे दस हज़ार रुपये मिल गए हैं और मैं बहुत खुश हूँ। आप इस प्रकार की चिट बनाएंगे कि आपने प्रेजेंट में ही उसे जी लिया है उस पल को, मतलब आपके पास वो धन आ गया और आप बहुत खुश हैं। इसके अलावा किसी से विवाह करना चाहते हैं तो उस व्यक्ति का नाम आप लिखेंगे। जैसे आपको विवाह, जैसे कोई कन्या है या हम देख लेते हैं कोई लड़का है वो किसी कन्या से शादी करना चाहता है, उसका नाम हम सोनिया ले लेते हैं। अब वो लिखेगा कि मेरी शादी, जैसे हम तीन महीने के आगे का समय ले लेते हैं कि अभी जैसे जून चल रहा है तो जुलाई, अगस्त, सितंबर या सितंबर की कोई भी डेट डाल के सोनिया से मेरा विवाह इस तारीख को 2018 में हो गया है। हम दोनों का जीवन बहुत ही खुश है तथा हम बहुत अच्छा जीवन जी रहे हैं या हम बहुत खुश हैं पारिवारिक जीवन में। आज जो है चौकुरवे बना देंगे और जो दोनों सिंबल ऊपर नीचे बनाए थे वो बना देंगे तथा इसे जो है आप कहीं ऐसी जगह रख देंगे जहां पर किसी की नज़र ना पड़े और किसी और की हाथ ना लगे, नहीं तो उनकी ऊर्जाएं भी जो है इन्हें स्पर्श कर लेती हैं। डेली उस कागज़ को निकालेंगे, पढ़ेंगे और अपने दोनों हाथों के अंदर उसे देखकर पंद्रह मिनट तक जो है हीलिंग देंगे। आपको जब लगेगा कि आपने बहुत हीलिंग दे दी है, आपकी थर्ड आई चक्र अगर खुलता है तो उससे हीलिंग दे देंगे, सूरज में बैठकर हीलिंग दे सकते हैं और इसके अलावा जो है शांत मन से और पॉजिटिव होकर आपको एकदम हीलिंग देनी है। इतने पॉजिटिव होना है, आप इतनी खुशी महसूस करेंगे जैसे मैंने आपको अभी बताया कि आप आ, सोच रहे हैं कि मेरा विवाह उससे हो जाए, आप एकदम वही जो है अपने आंखों के आगे आप वो सोचेंगे कि हाँ मेरा उससे विवाह हो गया है और मैं उसके साथ बहुत खुश हूँ, मैं अभी उसके साथ घूमने जा रही हूँ। आप उसी प्रकार की बातें सोचते हुए हीलिंग करेंगे। पॉजिटिव होकर ही हीलिंग करें और ये कार्य जो है आपका 21 दिन से 90 दिन के अंदर, वैसे तो 21 दिन के अंदर ही हो जाता है। जितनी पॉजिटिव आपका ऑरा होगा, जितनी ही ऊर्जाएं आपके शरीर के आसपास होंगी, उतनी जल्दी आपके कार्य बनते हैं तथा इस क्रिया के बाद आप अपने जीवन की कोई भी wish को पूरी कर सकते हैं। क्योंकि ये जो हमारे आसपास दैवी शक्तियाँ होती हैं, कई बार आपने देखा होगा कि आपके साथ कुछ बुरा होने वाला होता है, परंतु एक अनजान ही शक्ति या ऐसे कोई विचार आपके मन में आता है कि मैं उस तरफ ना जाऊं, हो सकता है मेरे साथ ये हो जाए या हो सकता है वो जो होता है वो आपके आसपास की दैवी शक्ति आपको सचेत करती है। उसी प्रकार वो आपकी मदद भी करती हैं। आप उनसे कहें कि मेरी मदद, परंतु इस बात का ध्यान रखें किसी भी व्यक्ति का बुरा ना करने के लिए ऐसी चिट बनाएं और ना ही किसी का बुरा सोचते हुए ये चिट बनाएं।
प्रेम विवाह चाहते हैं तो इसमें भी दो शर्त होगी कि आप प्रेम करते हैं परंतु वो सामने वाला भी व्यक्ति आपसे प्रेम करता हो, तभी आपका विवाह उससे हो पाएगा। अगर वो विवाह, अगर आपसे वो प्रेम नहीं करता है तो सबसे पहले आपको चिट बनानी है कि वो मुझसे प्रेम करे, उसका ध्यान मेरी तरफ जाए, उसके बाद जो दूसरी चिट होगी वो विवाह की होगी। यानी कि आप डायरेक्ट ये चिट नहीं बना देंगे, वो व्यक्ति आपको वो जानता भी नहीं है, वो आपसे बात भी नहीं करता, वो कुछ नहीं करता और आप बोलेंगे कि मेरा विवाह उससे हो जाए, तो ऐसा नहीं होगा। विवाह के लिए सबसे पहला वो मुझे जाने, वो मुझे पहचाने और वो मुझे पसंद करे। इसके अलावा व्यापार के लिए मेरा व्यापार बढ़ रहा है, मेरे यहाँ ग्राहक बहुत आ रहे हैं, मुझे नौकरी, नौकरी के लिए मुझे नौकरी मिल गई है, नौकरी में प्रमोशन चाहिए तो मुझे प्रमोशन मिल गया है, मैं बहुत खुश हूँ। इस प्रकार की जो चीज़ें हैं आप लिखकर जो है शब्दों से और दैवी शक्तियों के द्वारा अपने जीवन में जो है खुशियाँ लेकर आएंगे। पति पत्नी अगर विवाह में थोड़ी परेशानी चल रही है तो आप दोनों जो है अपनी पासपोर्ट साइज फ़ोटोज़ ले लीजिए, ऐसी ही चिट बनाइए कि मेरे पति मुझे बहुत प्यार करने लग गए हैं, हम बहुत खुश हैं, हमारा परिवार बहुत खुश है। चिट को बंद कीजिए और कोई भी एक ऐसा बहुत प्यारा सा मूर्ति ले लीजिए जिसमें एक कपल हो और बहुत प्रेमी युगल हो, ऐसा मतलब बहुत उनमें अटूट प्रेम दिख रहा हो, उसके नीचे ये जो चिट है दबाकर अपने बेडरूम में रख लीजिए। इतना छोटा सा उपाय है तथा हीलिंग जो है डेली आपको देनी है, आपकी पॉजिटिव हीलिंग ही जो है इस कार्य को पूर्ण करेगी। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।